स्वागत और फिर से सब्सक्राइब करने वाले बिहार विधान सभा और परिशत के तहर जो एसो का पोस्ट आया था जिसी को बिसिकरी हिंदी में कहते हैं सहायक प्रसाका प्रदिकारी उसके अंतरकर जो पॉलिटिक की क्लास चल दी थी आज ये पांचवा पॉलिटिक क्लास ह से पढ़ाओगा गारेंटि है कि इस तरीके से नहीं पढ़ाओगा 120 प्रसंड गारेंटि में दिऊंगा इसलिए कि प्रटी जब भी मैं बच्चों को पढ़ाता हूं औलाइन क्लास हो जैड से बात मैं उन्हें उन्हें आर्टिकल के बीच में उल्हाता नहीं हूं आम तब जा करके वहू हमें हमेशा याद रखेगों, चुकि एक्जाम में अक्सर आर्टिकल से examiner है, वह हमें टारगेट करता吧, चुकि पता है कि बच्चे इसे याद करेंगा, और याद किया वाच्ची जो हता है, अक्सर लोग भूल जाया करते हैं, इसलिए जो है वो आर्टिकल बेस्ट जो है वो कोस्टन पूशता है ठीक है चलिए वीडियो को उसलिए रहने से पर जो नए विश्चनलों को देख रहें को बता रहा है तो कि इस चनल पर आपको बिहार विधान सभा और पड़िसेर के तहट जो एसो पोस्ट आए उसके लाइकन हिट कर लिजिए ताकि सारा को नटपिकरसन एसो को बारे मिलते रहें साथी साथ इस चनल पर आपको नई वेकंसी का सबसे पहले अपडेट भी देखने को मिलता है इसलिए इस चनल को अपने दोस भाई बहनों को भी सेर कर दिएगा जो किसी एक्जाम के तियारी कर है ठीक है यहां तो को दिखकत समझ में आ गया होगा अब चलते हैं राष्ट पती तो राष्ट पती का जो मैंने पीपिटी बनाया थो आपको दिखा देता हूं क्या कुछ पीपिटी रहने वाला है सबसे पहले पीपिटी देख लीजिए आज बिसिकली इस पीपिटी में कोई भी कार करेगा व्यक्ति हो पद हो तो वो समिल्हां में उसे राष्ट पती लोगने का काम करता है ठीक है दूसरा यह होता है कि राष्ट पती को हमारे भारत का प्रथम नागरिक कहा जाता है यानि भारत देश में सबसे पहला जो नागरिकता दिया आती है वो हमारे रा तो राष्टपती भवन का निर्मान जो है वो एक वस्तुकार ने किया था जिसने तीन चीज़े बनाई थी यानि भारत के सुप्रीम कोट का वे डिजाइन वही किया था और राष्टपती भवन का वे डिजाइन वही किया था और उस वस्तुकार का जो नाम है उसका नाम है ए उपर राष्ट पती को देता है और उपर राष्ट पती अपना इस्तीफा राष्ट पती को देता है फिर अगर बात करते हैं राष्ट पती के बारे में कि राष्ट पती को सपत कौन दिलवाता है तो राष्ट पती को सपत जो है वो मुख रूप से हमारे भारत के जो चीफ ज तो 52 से 62 तक रखते हैं, 52 से 62 तक रखा जाता है, ये तो आपका basic detail, अब तो आसा बात करते हैं, कि राश्च्पती भवन तो आप लोग देख लिए, ये राश्च्पती भवन है, जो आम तरो पर राश्च्पती को free of cost दी जाती है, इसके लिए उन्हें कोई भी पैसे या होता है, वो क्या क्या होगा देखेंगे, सबसे पहले होता है क्या, the president, executive head of the country होता है, executive head का मतलो क्या होता है, कि जब तक राश्च्पती किसी भी बिल पर sign नहीं करेगा, वो कानून नहीं बनेगा, आम तोर पर संसत में जो भी पहले चीजे ला जाती हूँ, वो बिल के रू होड़ोंगे, इनका fix tenure पांच साल का होता राश्च्पती का सभी को जानते हैं, और वरतमान में, रामनात को विंद को replace करके, जो राश्च्पती हमारी बने है, वो को है, दुरपती मुर्मुर्, जो की हमारे देश के कित्रे नंबर के राश्च्पती है, आप बताये का 14 और नेवी, तीनों हमारे forces जो होते हैं, सभी का chief को हम राश्च्पती का अधिन रखते हैं, यानि ये आर्मी, एरफोर्स और नेवी जो तीनों को मुखिया होंगे, वो राश्च्पती का अंत्रगत कार करेंगे, जब देश हमारी खत्रे में होगा, उसका बात करते हैं, रा आश्च्पती के पास तो होती है, लेकिन राश्च्पती जो है, इस diplomatic power का मुकृप से इस्तेमाल नहीं करता है, चुकि ये diplomatic power होती है ये विसिकली कूट नीती होती है आमतर पर जब एक देश से दुसरे देश का संबंध बनता है जैसे के हमारे नरेंदर मोदी जो होते हैं वो देखें विदेश दौर पर जाते हैं और विदेश में जाकर के कोई भी संधोता करते हैं किसी दूसरे देश से दौरा करते हैं उसको जुडिसियल power की बात होती है तो राष्टपती वैस नियाईक power क्या होती है तो राष्टपती दो तिंतरस नियाईक power इस्तेमाल करता है एक तो वो हमारे देश में कोई भी नियाईक मुद्धों पर हमारे देश के सुप्रीम कोर्ट के चीप जश्टि प्रश्डेंट की बात करते हैं तो फानेंसिल पावर में राश्टपती बजट को सबसे पहले सुनता है और उसके बाद ही वो बजट जो है पूरे बिश्व या फिर पूरे राज्यके और पूरे देश के लिए बदाई जाती है और बजट को हम लोग सम्मिधान में कहते हैं AF प्रश्डेंट की डूटी क्या होती है चुकिक बचाकर रखता है कि कोई इंसान सम्मिधान के बाहर जाकर काम ना करें कुकि सम्मिधान के बाहर जाएगा तो भारत जो है वो लोकतांत्रिक देश के केटेगरी से हटा दिया जाएगा योगता की बात करते हैं तो राष्टपती बनने की नियूंतम आयू क्या होती है तो राष्टपती बनने के लिए नियूंतम आयू 35 वर्स और बुढ़ापा तक राष्टपती बन सकते हैं जब तक आपके जान में जान हैं तब तक राष्टपती आप बन सकते हैं राष्टपती आप दुबारा भी बन सकते हैं ये भी चीजे बताई गई हैं योगता के रूप में उसके बाद इंपीच्मेंट राष्टपती को हटाने की क्या होधी होती है तो impeachment हटाने के लिए राष्टपती अगर सही रूप से कार ना करे मालो की रक्षा के भक्षाग बन जाए या फिर राष्टपती सम्मिधान के बुरूद जाकर कोई कार करना शुरू कर दे तो उसे हटाने के लिए उस पर महाभ्योग लगाते हैं और महाभ्योग जो होता है व वहारत में आज भी ऐसा कोई भी राष्पती अशनद नहीं हुआ है जिस पर 질ा पर महाभ्योगे लगने का मतलब सिधा सीधा है सम्मिधान पर यी तरह से चोट और समिधान का एक केवाल आपको केवाल आप मुझे देखू यहाँ फोकस करना आप आडिकल छोड़ देना बावन से लेके बासट पर सियाद रखना बावन तिरपन चववन पचपन चपन चपन संतावन अन्ठावन उन्सट साथ ठीक है बावन से बासट जो होगी वो दस होगी अब कैसे इसक भूल यहाँ के सामने तुम्हारा क्या दिख रहा है स्लाइड में ठीक है बावन से सुरू करते हैं तो राष्ट देश का एक राष्ट पती होगा उस राष्ट पती को हम लोग सकती देंगे सकती यानि कारेपाली का सकती देंगे ठीक है सकती देने से पहले किसी को सकती देत पांच साल का, कितने साल का, पांच साल का, और अगर वो फिर से बनना चाहे, यानि पुनह उसका चुनाव होगा, तो पुनह चुनाव के लिए उसकी फिर से योगता देखेंगे, और उसको कुछ सर्त मनवाएंगे, अगर सर्त मान लिया, तो उसको सपत दिलवाएंगे, और स सपत दिलवा करके उसको उस पतो बैठाएंगे और गलती करेगा तो हटाएंगे और फिर उस खाली सीट को भर देंगे यानि बावन तिरपन चववन पचपन चपन संतावन अंठावन उनसट शाट एकसट किलियर है तो राश्टपती होगा उसे कारेपाली का सकती देंगे सक राश्टपती के उसका चुनाव के तरीके होंगे चुनाव के तरीके के बाद उसको पांसा का कारेकाल दे देंगे और अगर फिर से राश्टपती बनना चाहे तो बैठाएंगे उसको यानि पुना राश्टपती बनना है तो उसको अपनी योगता दिखानी होगी हमारी प्रफ़ाइब को एक अपने तरह से जदूरी ट्रिक के माध्यम से बताता हूं और यह ट्रिक के इसे कॉपीपेस्ट नहीं है इस से आप भूलोग नहीं इसे मानों आपको पूछ लिए आडिकल पच्पन क्या होता है तो हात प्रगिन लेना बावन तिरपन चौवन पच्पन पच्पन गिलने न और याद करना के सर ने क्या कहानी सुनाय थी या क्या वो बाते कही थी पच्पन है नहीं जेखो बावन तिरपन चौवन इसको में हटा देता हूं ताक्य आको लेका सर देखके बोल ठीक है वावन तिरपन चौवन पच्पन अब उससे कोई पूछे कि 52, 53, 54, 55, 55 उसका तरीका होगा, आके देखते हैं, देखिए, 55 उसका तरीका है, ठीक है, वैसे इसे कोई मुझे से पूछेगा कि 58 क्या होता है, तो 52, 53, 54, 55, 57, 58, मुझे यहाँ तक पोचना है, तो राष्टपती होगा, उसको सक्ति देंगे, सक्ति के लिए चुनाव होगा, तरीका होगा, तरीका होगया, तो उसको 5 साल के लिए बैठा देंगे, और 5 साल के लिए बैठाने के बाद, उसको फिर से राष्टपती बनना होगा, तो उसको कुछ योगता पूरी कर रही होगी, देखना, है ना, 58, 52, 53, 54, 55, 57, 58, 58 तको योगता है, तो इस तरह से आपने होगा, तो उसको सकती देंगे, कौन सकती है, तो कारपारी का सकती, ठीक है, 52, 54 में लिखना, कि उसके उस सकती के लिए उसको चुनाव होगा, 55 में लिखना, कि उस चुनाव का तरीका होगा, और 56 में लिखना, कि राष्टपती की जो है वो 5 साल का कारेकाल होगा, ठीक है, 56 प्रपन हो गया उसके बाद 57 की बात करते हैं तो राष्ट पती का फिर पुना जो हो वो चुनाओ होगा और 58 में उसको योगता दिखाना पड़ेगा और 60 में उसको कुछ सर्थ मानना पड़ेगा 60 में उसकों सपद दिलवा देंगे 61 में को हटा देंगे इंपीचमेंट और 62 में जब हटाएँगे तो खाली वघ्टा में ओलो पोस्ट वार हैंगया तो खाली वघ्ट वार को कैसे भरेंगे और मैंने इन चीजों को घोल करके पिया हुआ है इसलिए आप लोग को इस तरीके से बताता हो कि पॉलिटी में इंट्रेस्ट हो जाए पॉलिटी के ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको सुवा पेपर से लेकर रात के सोने तक चायक पर चर्चा होती है इसलिए पॉलिटी से ही निकलता है पॉलिटीक्स और अगर पॉलिटीक्स को समझना होगा तो उससे पहले आपको पॉलिटी को समझना होगा कहते हैं आपको दोड़ने से पहले चलना सीखना होता है तो पॉलिटी आपको चलना सीखाता है और अगर यह चलना सीख गए तो फिर आप पॉलिटिक्स में दौन नाडाम से सीख जाईएगा तिस तरह से आपका ये प्रेशिडेंट की तमाम बाते रही बावन से लिका बासट अगर अगर पढ़ा था और हमसे अच्छा पढ़ा है तो ये भी बताईएगा ठीक है साथ इस दर वीडियो कर दोस्तों को भी सेर कर दिजेगा जो इससे पहले एसो का फॉर्म भरे हैं और कहीं न कहीं फ्री यूटूब बैच की तरास कर रहे हैं ठीक है दोस्तों सो जय हिंद जय वार दबार टेक केर याट सो थाइक यू